Hello friends, welcome to Madhav Dresses. आज की वीडियो में देखिएगा फ्रेंड्स, बहुत ही सुंदर सी और सिंपल सी लड्डू गोपाल जी की ड्रेस को बनाना सीखेंगे आज की वीडियो में। और देखिए इस ड्रेस को जो हमने बनाया है, दो और तीन नंबर लड्डू गोपाल जी के लिए बनाया है। बाकी वीडियो के एंड में सभी साइज का मेजरमेंट बता दिया गया है कि आप सभी साइज में इसको कैसे बनाएँगे। तो फ्रेंड्स, अब हम देखते हैं कि इसको हमने कैसे बनाया है। बनाना शुरू करते हैं हम इस ड्रेस को। और तब तक अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अब चोली बनाने के लिए यहाँ पर देखिए हमने पंद्रह चेन बना ली और पंद्रह चेन बना करके यहाँ पर थंब रखेंगे, फिर तीन चेन और बनाएँगे। अब जहाँ पर हमने थंब रखा हुआ है जिस चेन के ऊपर, इस चेन में डाल देंगे एक डबल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट चेन में भी एक डबल क्रोशिया बनाएँगे। तो यहाँ पर देखिए जितनी भी हमारे पास चेन है सभी में हमें ऐसे एक एक डबल क्रोशिया बना करके इसको कंप्लीट करना है। अब यहाँ से देखिए इसको कंप्लीट करने के बाद तीन चेन बनाएँगे और तीन चेन बना करके इसको टर्न करेंगे। टर्न करके पहली वाली चेन स्किप करेंगे और जो सेकंड चेन है इसमें बनाएँगे दो बार डबल क्रोशिया। देखिएगा एक ही चेन में हमने दो बार डबल क्रोशिया बनाया और ये फर्स्ट वाली चेन में एक डबल क्रोशिया काउंट होगा। अब जो दूसरी चेन है इसमें भी हमें दो बार ही डबल क्रोशिया बनाना है। तो यहाँ पर जितनी भी देखिए हमारे पास चेन है सभी में हमें दो दो डबल क्रोशिया बनाने हैं। सिर्फ हमने पहली में एक बनाया ये, यानी कि जो तीन चेन बनाई थी, और जो लास्ट वाली में बनाएँगे यहाँ पर भी एक डबल क्रोशिया बनाएँगे। तो इसी तरह से करते हुए इसको हम कंप्लीट कर लेंगे। अब लास्ट में देखिएगा हमने यहाँ पर एक डबल क्रोशिया बनाया। अब इसको हम देखिए यहाँ से टर्न करेंगे, पहले तीन चेन बनाएँगे इसमें, तीन चेन बना करके अब देखिए इस वाली चेन को हम छोड़ देंगे और जो सेकंड चेन है इसमें एक डबल क्रोशिया बनाएँगे। अब ये जो वाली देखिए हमारी रो थी जहां पर हमने दो दो डबल क्रोशिया बनाए थे, इसमें टोटल हमारे पास तीस डबल क्रोशिया बने हैं। अब जो ये वाली रो लगाएँगे इसमें हमें छत्तीस डबल क्रोशिया करनी है, यानी कि छह हमें इंक्रीज करने हैं। तो देखिए हर तीसरी या चौथी चेन में हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। यहाँ पर देखिए मैंने शुरू में ये एक दो तीन चार चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बनाया और सेकंड यहाँ पर फोर्थ फिफ्थ चेन में दो बार डबल क्रोशिया बनाया। तो इस तरह से देखिए फिर तीन चेन में एक बार बना लेंगे, एक एक बार डबल क्रोशिया तीन चेन में, और फोर्थ चेन में बना देंगे दो बार डबल क्रोशिया। तो यहाँ पर देखिए हमने दो बार इंक्रीज कर लिया है, एक यहाँ पर एक यहाँ पर। आगे मैं चार डबल क्रोशिया और इंक्रीज करूंगी पूरी रो में और इस तरह से इसको हम कंप्लीट करेंगे। अब इस रो को कंप्लीट करने के बाद हम यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे और इसको ऐसे टर्न करेंगे। टर्न करके पहली वाली चेन छोड़ देंगे और दूसरी चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो एक तीन की चेन और एक डबल क्रोशिया दो बने। नेक्स्ट चेन में जाएगा जाएंगे तीन डबल क्रोशिया हो गए। नेक्स्ट चेन में जाएंगे चार डबल क्रोशिया हो गए और नेक्स्ट चेन में जाएंगे पांच डबल क्रोशिया हो गए। अब इसके बाद हमें चेन स्किप करनी है, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, और नौवीं चेन में ऐसे हम एक डबल क्रोशिया बना देंगे। फिर नेक्स्ट वाली चेन में भी डबल क्रोशिया बनाएँगे। अब यहाँ पर देखिए हमारे पास हमें जो यहाँ पर बीच बीच में ये डबल क्रोशिया बनाने हैं, ये हमें दस डबल क्रोशिया बनाने हैं। तो यहाँ पर चार हमारे बन चुके हैं, पांचवा डबल क्रोशिया, छठा, सातवां, आठवां, नौवा और फिर ये दसवां डबल क्रोशिया। दस डबल क्रोशिया हमने यहाँ पर बनाए। अब चेन स्किप करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ और नौवीं चेन में बनाएँगे एक डबल क्रोशिया। अब जैसे देखिए यहाँ पर पाँच बने थे, ऐसे यहाँ पर बनेंगे, एक हमने बना लिया और ये दूसरा डबल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट चेन में बनाएँगे तीसरा डबल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट वाली में बनाएँगे चार डबल क्रोशिया हो गए। अब देखिए ये जो तीन की चेन थी, ये थर्ड चेन में जाएँगे यहाँ पर और एक डबल क्रोशिया बना देंगे। तो यहाँ पर देखिए पाँच हो गई, पाँच इधर पाँच इधर और दस इधर, टोटल हमारे पास बीस डबल क्रोशिया है। अब तीन चेन बना करके इसको टर्न कर देंगे और पहली चेन को छोड़ देंगे, दूसरी चेन में डबल क्रोशिया बनाएँगे। अब देखिए जितनी भी चेन है सभी के ऊपर हमें एक एक डबल क्रोशिया बनाना है, तो यानी कि बीस चेन के ऊपर हमारे यहाँ पर अब बीस डबल क्रोशिया बनेंगे। अब ये हमारी देखिए चोली बन करके कंप्लीट हो गई। इसको हम ज्वाइन कर देंगे। यहाँ पर देखिए जो शुरू में हमने ये तीन चेन बनाई थी, थर्ड चेन में जाएँगे और यहाँ पर हम इसको स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे। देखिए इस तरह से चोली बन गई है। अब हमें यहाँ पर देखिए तीन चेन बनानी है, फर्स्ट राउंड लगाएँगे और इसी चेन के अंदर एक डबल क्रोशिया कर देंगे। यहाँ पर ऐसे एक चेन में दो डबल क्रोशिया बने। अब दूसरी चेन में जाएँगे, यहाँ पर भी दो डबल क्रोशिया बनाएँगे। तो सारी चेन जितनी भी हमारे पास है सभी में दो दो डबल क्रोशिया बनाते हुए ये राउंड हमें पूरा कंप्लीट करना है। राउंड को हम ज्वाइन करेंगे यहाँ पर थर्ड चेन में स्लिप स्टिच से। फिर इसके बाद एक दो तीन तीन चेन बनाएँगे और इसी चेन के अंदर एक डबल क्रोशिया बनाएँगे। तो ये जो हमारे देखिए दो डबल क्रोशिया काउंट होंगे। अब नेक्स्ट चेन में जाएँगे, यहाँ पर एक डबल क्रोशिया बना देंगे और फिर इससे नेक्स्ट चेन में भी एक डबल क्रोशिया बनाएँगे। तो यहाँ पर देखिए अब हमने दो चेन में एक एक डबल क्रोशिया बनाया, थर्ड चेन में जाएँगे, यहाँ पर दो बार डबल क्रोशिया बनाएँगे। फिर आगे हमें ऐसे ही करना है, पहली चेन में एक डबल क्रोशिया, दूसरी चेन में एक डबल क्रोशिया और जो तीसरी चेन है ये इसमें दो डबल क्रोशिया। इस तरह से ये राउंड भी हमें कंप्लीट कर लेना है। अब लास्ट में आकर राउंड को हम यहाँ पर ज्वाइन कर देंगे थर्ड चेन में स्लिप स्टिच से। अब हम यहाँ पर देखिए दूसरा कलर लेंगे और इसको लगा देंगे, यहाँ पर नोट लगाएँगे पहले और इस लूप के अंदर से निकाल देंगे। अब लूप के अंदर से निकालने के बाद देखिए इसके बराबर में ही यहाँ पर ये होल है नेक्स्ट डबल क्रोशिया में, यहाँ पर हमें पफ बनाना है। तो देखिए ऐसे हम एक बार धागा लेंगे और जो ये येलो वाला धागा इसको साथ में लेकर के चलेंगे और व्हाइट वाला हम पीछे ही यहीं पर छोड़ देंगे। एक बार हमने लूप लिया यहाँ से, फिर दूसरी बार और फिर तीसरी बार। तीन बार लूप लेकर के सभी धागों को ऐसे एक साथ निकाल देंगे और दो लूप इसके ऊपर रोक लेंगे। अब इन दोनों को निकाल देंगे, फिर यहाँ पर एक चेन बनाएँगे। एक चेन बना करके देखिए, नेक्स्ट वाला ये होल छोड़ देंगे, दो डबल क्रोशिया के बीच में जो होल है इसको छोड़ देंगे और सेकंड वाले में डालकर फिर से ऐसे देखिए पफ बनाएँगे। तीन बार धागा निकालेंगे, तीन बार धागा निकाल करके सभी में से एक साथ निकाल देंगे ऐसे ही और फिर दो लूप में से एक बार निकाल देंगे। फिर एक चेन बनाएँगे, फिर नेक्स्ट वाला होल छोड़ देंगे और उससे नेक्स्ट वाले में फिर से ऐसे ही पफ बनाएँगे। तीन बार धागा लेंगे और सभी धागों में से निकाल देंगे इसको, दो लूप में से फिर ऐसे निकालेंगे, फिर एक चेन बनाएँगे, फिर नेक्स्ट वाला होल छोड़ देंगे और नेक्स्ट में पफ बनाएँगे। तो इस तरह से हमें बनाते जाना है और इस राउंड को कंप्लीट करना है। अब लास्ट में आकर के देखिए पफ बनाने के बाद हमने एक चेन बनाई और इसको यहाँ पफ के ऊपर ज्वाइन कर देंगे, जो ये चेन है यहाँ पर ऐसे स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देंगे और एक चेन लेकर के धागे को हमें यहाँ पर कट कर देना है। अब देखिएगा यहाँ पर ये हमारा इस तरह से बना है, इसमें थोड़ा सा खिंचाव है। अगर आपको लगता है ज्यादा खिंचाव है तो आप बीच में दो चेन भी ले सकते हैं, लेकिन मेरी में इतना ज्यादा नहीं है तो ये एडजस्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर पीछे देखिए हमने ये व्हाइट कलर का लूप छोड़ा था, धागा छोड़ा था, इसको यहाँ देखिए पफ के अंदर से निकालेंगे इस तरह से और निकालने के बाद एक दो तीन, तीन चेन बनाएँगे और फिर यहीं पर हम पफ बनाएँगे। तीन बार धागा लेंगे, देखिए हमने ये दो बार धागा लिया, फिर ये तीन बार धागा। अब इन सभी लूप में से तो एक बार निकाल देंगे, दो लूप इसके ऊपर रोकेंगे और फिर इसको ऐसे बना देंगे। अब यहाँ पर बीच में एक चेन लेंगे और इसी जगह पर फिर से हम एक पफ बनाएँगे। तीन बार देखिए ऐसे धागा लेंगे और सभी को एक साथ निकाल देंगे और दो लूप को एक साथ निकाल देंगे। एक ही जगह पर देखिए हमने दो पफ बनाए। अब यहाँ पर एक चेन लेंगे और जो ये नेक्स्ट वाले पफ हैं, देखिए पफ के बाद जो स्पेस है यहाँ पर पफ बनाएँगे। ऐसे ही तीन बार धागा लेंगे, तीन बार धागा लेकर के सभी को निकाल देंगे, फिर दो लूप को एक साथ निकाल देंगे। सेंटर में एक चेन लेंगे, फिर यहीं पर बनाएँगे दूसरा पफ, यानी कि हमें एक जगह पर दो दो पफ बनाने हैं और बीच में एक चेन लेनी है। अब देखिए यहाँ पर भी हमने ये एक चेन ली और नेक्स्ट वाले पफ के होल में जाएँगे, यहाँ पर भी ऐसे हम दो बार पफ बनाएँगे इस तरह से। देखिए अब एक चेन लेंगे और फिर यहीं पर पफ बना देंगे इस तरह से। देखिए हर एक में दो दो पफ हमें बनाते जाना है और सेंटर में एक एक चेन लेकर के इसको कंप्लीट करना है। राउंड के लास्ट में आकर देखिए हमने यहाँ पर ये दो पफ बनाए, एक चेन बनाई और इसके इसको हम ज्वाइन कर देंगे यहाँ पर पफ के ऊपर चेन में। अब देखिए जो हल्का सा झोल था वो सब इसमें निकल गया है। अब हमें यहाँ पर दूसरा कलर देखिए हमें कट नहीं करना था, इसको हमें यहीं से ज्वाइन करना था। व्हाइट कलर को मैं यहीं पर छोड़ दूँगी और इस लूप के अंदर से निकाल करके अब देखिए जो ये हमारे दो पफ के बीच में स्पेस है, हम यहाँ पर पहले इसको स्लिप स्टिच कर लेंगे और स्लिप स्टिच करने के बाद हम यहाँ पर एक, दो, तीन चेन बनाएँगे और फिर इसके अंदर हम यहाँ पर पफ बनाएँगे। फिर हमें ऐसे ही करना, देखिए व्हाइट को यहाँ पर छोड़ देना है और येलो कलर का धागा साथ में लेकर के चलना है। तो हम यहाँ पर देखिए फिर तीन बार ऐसे ही धागा निकालेंगे और तीन बार धागा निकाल करके इन सभी को एक साथ निकाल देंगे। दो लूप रोक करके इनको एक बार निकालेंगे, फिर एक चेन बनाएँगे। अब नेक्स्ट वाला देखिए जो स्पेस है, यहाँ पर फिर से हमें पफ बनाना है। तीन बार हमने धागा लिया, सभी को निकाला, दो लूप को एक साथ निकाला, फिर एक चेन बनाएँगे, फिर नेक्स्ट वाले पफ के बीच में यहाँ पर पफ बनाएँगे। अब ये जो राउंड हमें लगाना है पूरा, हर एक चेन के बीच में हमें पफ बनाना है, कोई भी स्किप नहीं करना और हर एक पफ के बीच में हमें एक एक चेन बनानी है। देखिए जैसे हमने यहाँ पर ये पफ बनाया और पफ बनाने के बाद एक चेन ली, फिर नेक्स्ट में पफ बनाएँगे। तो इस तरह से करते हुए देखिए पूरा राउंड हमें कंप्लीट कर लेना है। राउंड के लास्ट में आकर हमने देखिए यहाँ पर एक चेन बनाई पफ के बाद, इसको फिर ज्वाइन करेंगे। यहाँ पर देखिए पफ के ऊपर जा करके ज्वाइन कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए हमें क्या करना है, पहले इसमें व्हाइट कलर से ऐसे देखिए इस लूप के अंदर से लेना है और फिर हमें इस होल के बराबर देखिए इस पफ के बराबर में जो होल है यहाँ पर ऐसे स्लिप स्टिच करना है। स्लिप स्टिच करके तीन चेन बनाएँगे और फिर यहाँ पर बनाएँगे हम इसी के अंदर डबल क्रोशिया। एक तीन की चेन भी हम काउंट कर लेंगे तो ये हो गए दो, फिर हमने ये बनाया डबल क्रोशिया तीन, एक और बनाएँगे चार और फिर एक और बनाएँगे पांच। पांच हमने देखिए यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाए, सेंटर में दो चेन लेंगे और फिर इसी होल के अंदर डबल क्रोशिया बनाएँगे, एक, दो, तीन, चार और ये पांच, इस तरह से। फिर यहाँ पर देखिए एक, दो, तीन, तीन पफ का हो, यानी कि तीन होल छोड़ देंगे हम और फोर्थ वाले में बनाएँगे हम पांच डबल क्रोशिया, दो चेन, पांच डबल क्रोशिया। देखिए चार, पांच, पांच डबल क्रोशिया बनाए, फिर सेंटर में दो चेन, फिर यहीं पर पांच डबल क्रोशिया, फिर तीन होल छोड़ देंगे जैसे यहाँ पर छोड़े हैं हमने। अब यहाँ पर देखिए ये पांच डबल क्रोशिया बन गए हमारे, चार बने हैं, अभी एक और बना लेते हैं पांच डबल क्रोशिया और एक, दो, तीन होल छोड़ करके चौथे में फिर ऐसे ही बनाएँगे पांच डबल क्रोशिया, दो चेन, पांच डबल क्रोशिया। तो राउंड को ऐसे ही देखिए हम कंप्लीट कर लेंगे।
अब लास्ट में आकर राउंड को हमें ज्वाइन करना है तो देखिए हमारे यहाँ पर दो स्पेस बचे हैं, जबकि हमने यहाँ पर तीन स्किप किए हैं तो हम दो को ही यहाँ पर स्किप कर देंगे। और देखिए जो हमने शुरू में ये तीन चेन बनाई थी, थर्ड चेन में जाकर के स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देंगे। फिर एक चेन लेकर के अब व्हाइट वाला धागा तो हमें देखिए यहाँ पर कट कर देना है, क्योंकि हमें इससे आगे काम नहीं करना। अब हमारा लास्ट राउंड लगेगा तो येलो कलर की वूल में देखिए हम यहीं से जहाँ पर ये हमने कट किया है, ज्वाइन किया है, यहीं पर से इसको निकाल देंगे और एक चेन लेकर के हम यहाँ पर सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। अब ये जो देखिए व्हाइट वाला धागा, इसको हम पीछे साथ में ऐसे लेकर के इसको एडजस्ट कर देंगे। अब देखिए हमारे पास यहाँ ये जितनी भी चेन है, सभी चेन में हमें सिंगल क्रोशिया बनाना है। तो देखिए सेकंड वाली चेन है और ये धागा लेना है हमें साथ में। यहाँ पर बनाएँगे हम एक सिंगल क्रोशिया, फिर जो नेक्स्ट चेन है इसमें भी सिंगल क्रोशिया। अब ये नेक्स्ट वाली चेन है, इसमें भी सिंगल क्रोशिया बनाएँगे। और सिंगल क्रोशिया करने के बाद फिर देखिए ये बीच में जो हमारे पास दो चेन है, यहाँ पर हम पहले एक सिंगल क्रोशिया बनाएँगे, फिर यहाँ पर एक, दो, तीन, चार चार चेन लेंगे और फिर इसी के अंदर एक सिंगल क्रोशिया कर देंगे। तो इस तरह से देखिए यहाँ पर ये लूप की तरह से बनेगा। अब यहाँ पर देखिए ये जितनी भी चेन है सभी में हमें बनाना है एक एक सिंगल क्रोशिया। यहाँ पर देखिए हमने सिंगल क्रोशिया बनाया, फिर नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रोशिया बनाया, फिर नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रोशिया, इससे नेक्स्ट में सिंगल क्रोशिया, फिर ये नेक्स्ट वाली में भी सिंगल क्रोशिया। सभी चेन में देखिए हमने सिंगल क्रोशिया बनाया। अब देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो ये बीच वाला पफ है, एक इधर है एक इधर जो होल है बीच वाले में से हम यहाँ पर ऐसे डालेंगे और यहाँ पर सिंगल क्रोशिया कर देंगे थोड़ा सा लंबा करके। अब यहाँ पर देखिए फिर हमारे पास ये पाँच डबल क्रोशिया थे, तो पहले पर बनाएँगे देखिए पहली चेन पर सिंगल क्रोशिया, दूसरी चेन पर सिंगल क्रोशिया, तीसरी चेन पर सिंगल क्रोशिया, चौथी चेन पर सिंगल क्रोशिया, पांचवी चेन पर सिंगल क्रोशिया। अब आ गई सेंटर में, यहाँ पर दो चेन के अंदर, तो यहाँ पर सिंगल क्रोशिया बनाएँगे, फिर चार चेन बनाएँगे, चार चेन बना करके यहीं पर सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए हमारे पास ये चेन्स हैं, इनमें भी सभी में एक एक सिंगल क्रोशिया बनाएँगे। देखिएगा सभी चेन में एक एक ही सिंगल क्रोशिया बनाना है हमें। अब देखिए लास्ट वाली जो चेन है इसमें भी बनाएँगे सिंगल क्रोशिया। अब इसको देखिए यहाँ पर सेंटर वाले पफ के अंदर डालकर यहाँ से सिंगल क्रोशिया कर देंगे। तो देखिए इस तरह से ये वर्क बनेगा और ऐसे करते हुए पूरा राउंड हम यहाँ तक कंप्लीट कर लेंगे। अब हम राउंड के लास्ट में आ गए और यहाँ पर आकर देखिए हमारे पास यहाँ दो पफ बचे थे, दो स्पेस, तो पहला छोड़ देंगे और सेकंड वाले में जाकर के हम इसको सिंगल क्रोशिया से ज्वाइन कर देंगे। अब जहाँ पर देखिए हमने स्टार्ट किया था, शुरू में ये सिंगल क्रोशिया बनाया था, इसकी चेन में जाकर के स्लिप स्टिच करेंगे और एक चेन लेकर के धागा कट कर देंगे और इस धागे को हमें पीछे की साइड एडजस्ट कर देना है।
तो देखिएगा फ्रेंड्स, हमारी ड्रेस बन करके बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है। बहुत ही प्यारी, एकदम से सुंदर सी और सिंपल सी ड्रेस बन करके तैयार हुई है। यहाँ पर देखिए मैं इसको डायामीटर आपको दिखा देती हूँ। जो ये डायामीटर बना है, देखिए ये साढ़े सात इंच का बना है, दो और तीन नंबर कान्हा जी के लिए। अगर आप इसको बड़े साइज़ में बनाएँगे तो यहाँ पर देखिए जो हमने प्लेन वाले राउंड लगाए हैं दो, इसको आप ज़्यादा लगा लेंगे, उसके बाद डिज़ाइन शुरू करेंगे। तो डिज़ाइन जो बनेगा वो बनेगा देखिए ढाई इंच का। तो ढाई इधर से, ढाई इधर से पाँच इंच छोड़ करके बीच का घेरा आप तैयार कर ले। और ज़ीरो एक नंबर कान्हा जी के लिए बनाएँगे आप तो यहाँ पर एक राउंड प्लेन लगा करके उसके बाद इस डिज़ाइन को बनाएँगे। तो इस तरह से आप सभी साइज़ में इस ड्रेस को बना सकेंगे फ्रेंड्स। एक बार ज़रूर बना करके देखिएगा। और कैसी लगी आपको आज की ड्रेस और वीडियो? अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ में बेल आइकन भी प्रेस करिएगा जिससे कि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचेगी। तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए राधे राधे।